विरेज जी खेडे कर्ड यादिकनी उपसे दर्मेन मैसला शुरूआत होता है विरेज जी खेडे कर यंसे सौगत पुन्ना एकदा अधेश्य अजित दादा इंचा शिवास्ती ओर्टू फाटक सर धन्यवाद चलिए दोस्तो मैं यासिन मर्चन फिर से एक बार आप सभी को ले चलूँगा इस शांदार मैदान पर राइगर्ड प्रिमियर लीग दो हजार बाइस की आपने सबने देखी होगी वहाँ पे मैन आप दी सीरिच की फोर विलर कार जिस खिलाडी ने अपने नाम की थी वही गेंद बाजी के मोर्चे पर अपना नीजी पहला और टीम की तरफ से पहला ओवर लेकि आया है किरन पवार सावड़ेश वर सावड़ा टीम से बिलॉंग करने वाला ये खिलाडी जबकि स्ट्राइक एंड पर शिरुविक मैन फ्रॉम पेजारी नौस्ट्राइक के एंड पर उमकार हरपाल मैन फ्रॉम चीहां आप्स्ट्राम पर शपल होकर अपने गुटने के बल गए थे और स्क्वार लेक पर खेलने का मन बदा लिया था मगर गेन जड़ में थी और उसे खेलने में थोड़ा सा नाकाम रहे गेन बले का अंदरुन हिस्सा लिया और गेन शॉट फाइनले के दिशा में एक र पर शॉट भी उन्होंने हासिल की है उसके ओपर महारत हासिल की है बहुत ही बढ़िया गेन फिर से एक बार देखिए बले बास को चक्मा दिया था आपस्ट्रम पर लहरा थी भी गेन टपा खाने के बाद थोड़ी सी अंदर की तरफ आई थोड़ी सी नीची रही फिर से ए जड़ से खोद कर खेला था मगर शॉट कवर में फिल्डर तैनात थे बहुती बढ़िया फिल्लिंग और इसी वज़ा से रन नेने की कोई कुझाइश नहीं ची हाँ इस मतबा ओवर पीच गेन उसे ऑन दर राइस खेला था डीप बैकवर्ड स्क्वेर ले के दिशाब में पए थोड़ा सा फंबल हुए हैं वहां के खिलाडी और देखते देखते गेन सीमारिका के नजदी के करन धुड़े जब तक उस गेन को फिल्ड करते थ्रो करते तब तक दोनों भी बल्ले बाजों ने दोरन आसारी के साथ मुकमल कर लिए खरा फिल्लिंग देखिए फिल्ल किरन पवार ने उस गिन को फिल्ड किया और हर रन की गुंजाइश को यहां पे खारीच कर दिया है देखते देखते पहले ओवर की भी समापती हो चुकी है पहले ओवर में पांच रन खर्च हुए है धन्यवाद एसीन सेर पास धावा या शटका मदे आपन आलेले पाहले शान गोलन दाजी धाली शिरुविक आणि ओमकार हरपाल या दोगानी या डावाची सिरुवात केली पन धावा मात्र थेवड़ा चांगले आला नाही करण किरन पवार ची गोलन दाजी आज आज पनास्ते ची बॉलिंग सुद्धा अपन माईदाना चांगले दर्जय ची जाली पाहली शिरुविक चाफटका पाहतो है डीप स्क्वेर लेक चे शेत्रा मधे दावफलका जी धाव सुद्धा पाहतो एक दावसेंके जाली आज साहा जे चार आइकोन प्लेर सापना प्रतिक टीम मदे बक्तो तैचा मदे स्वास पावर नावाचा जो गोलन दाज तो सुद्धा अतिशे कसले लाचा अनभई गोलन दाज उमकार हर पाल डावे हाथा जे फलन दाज सामना करता जूरात फटका मार लाए वाट अ फेंटास्टिक सिक्सर रहा डीजे ओमकार हर पाल सा एक सांगला दरजेदार फटका पाहला मिलतो है मिड़ी विकेट बाउंडरी चाक शेतर रक्षकाचा डोक्या उरुन मार लेला पटका चांगला तंतरशुत पटका यावेले सपाहला मिलतो है आप लेला सुआस पावार पनाम ओमकार हर पाल आची ही मैच अपन सद्याचा घड़ेला मैदाना पहातो है उंकार हर पाल चा फटका पहातो है पन लोंगान फिल्डर चेंड़ु अर्तायना त्यों पूडी सर्शाओं चेंड़ु अड़ोला है धाव एक मिलते है स्ट्राइक रूटेड केला है शिरुवेक अने उंकार हर पाल यानि शुरुवात केली मदेश चांस प्राप्त जाला तर फटका मारला चवदा धावा आत्ता परेंत आलेला है धापल का वरती आणि जे टोटल टार्गेट है ते बावन धावन चाहे तेरा धावा प्रत्यक शटका मागे कशाही करों जमोन क्रमप्राप्ता है त्याना आणि त्या दुरुष्टिकों नतुन फलन दाजी सुद्धा त्यांची आक्रमख होती है बरापे की होती है सुवास पावारता चेंडू अफ्टम चा अधीक बाहर गेला पंचाचे हाथ सहाजी कर सुरुद्ध जाले आणि तातकाल इशाराम चा स्कोरर प्रहंत आदा चेंडू वाइड है दवसं क्या वारते 15 प्रहंत गेली आए 15 रंस ऑन बोर्ड बड़ा स्कोर जेस करना है तो बड़े स्कोर का पीछा करते हुए बले बाजों को भी पता है हलके शौट या सिंगल डबल से काम नहीं चलने वाला यहाँ पर शिरुवी का शौट खेलते हैं नजर आए कवरक शेतर में इस गेन को उन्यने धगेला था फिल्टर महजुद थे गेन को उठाते तब तक बले बाजों के पास परियाप समय था एक रंद हासिल करने का एक रंद के साथ रंसंक्या 16 कोई विकेट नहीं अभी तक विकेट को समाल के रखे हुए हैं बहुत अच्छी पार्टनर्शिप बनने जा रही है मैदान में स्वास पावार की गेन को गुटना टेक और सीधे तमाशा बाउंडरी के बाहर देख छक्का देखे दोस्तों इस शॉट में नजाकत, फूट वर्क, टाइमिंग और बहुत कुछ दिखाई दिया बहुत अच्छा शॉट इस ओर में 17 रंद खर्च किये गेनबाज सुआस पावार ने महेंगे और खर्चे ले साबित रहे और पहले ओर में किरन पावार मात्र पांच र विकेट नहीं मिला, इस ओर में भी कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन जब गेनबाज खर्चे है तो फिल्डिंग साइट पर थोड़ा सा प्राबलम क्रेट होता नजर आया है, अब गेनबाजी के मोर्चे पर आने वाले रजत मुंडे, बले बाजी में चमतकार दिखाया, ब बहुती बड़ा नाम है ये, शिरुविक का शॉट देखो, मिड विकेट की दिशा में आ रही थी गेन को, फिल्डर ने उठाया, बहुत अच्ची फिल्डिंग, अगर थोड़ी गलती करते फिल्डर तो गेनद बाउंडरी के पार निकल जाती, लेकिन फिल्डर बहुती च ओमकार हरपाल और शुरुविक की जोड़ी तोड़ना एक सपना होगा गेनबाजो का, लेकिन अभी तक ये जोड़ी ने बहुत अच्छा खेल मैदान पर प्रदर्शित किया है इस वक्त मैदान पे, यहाँ पे बहुती तगड़ा, बहुती लंबा, यूजेंड हैंडसम से जिले ले जिले की एक्शन और उसके खिलाब जाकर उनकी टाप रियाक्शन, 29 रंस, 29 रं बोर्ड के उपर लगे हुए है, दोस्तों क्या शाट खेला है, इसे कहते है बहतरीन खुबसुरा चाट, क्या टाइमिंग था, तीन छक्के अभी तक जड़े हैंगार हरपाल ने, और तीन छक्के के जरिये अपने टीम को किस तरह से बचाए जा सकता है, इसके बारे में सोज विचार करने वाले ये बहुत ही दमखम वाले शौट्स आपको दिखाए दिये, ऐसे लेप खेंडेड बैट्समन काफी तगड़े खेल रहे है, यहाँ पर रंसंक्या 29, दो गेंदे अभी यहाँ पर हुई है रजत मुंडे के द्वारा, मुझे लगता है गेंद बाजों की पिटाई होना तकरिवन तय है, ऐसा नजरा नजर आ रहा है, यहाँ पर चुग गए मारने में लाइन और लेंद काफी यहाँ पर बढ़िया रही, गेंद बाज रजत मुंडे के द्वारा, बले बाजों को अवश्य चक्मा दिया है इस वक्त और डिकलर जोन में जाने के कारण, अच्छा नहीं, यहाँ पर कोई रन नहीं, एक एक बड़ा शॉट आपको जीत के और अग्रेसर करने वाला है, जीत के और आपको लेकर जाने वाला है, इसमें कोई शक्य गुंजाईश नह अगली गिन, यह जर्में डालने का प्रयास, बले बाज ने इस शॉट को खेलना चाहा लेकिन यह शॉट काफी धीमा रहा, बले बाज के पास खुबसरत शॉट का बहुत बड़ा कोटा है, लेकिन गिन बाज भी कभी कभी हावी होके, बले बाज को परेशान करने का मोका छ थोड़ता नहीं यह भी देखा जाता है रजत मुंडे और अभी तक यहां पर रंसंख्या 29 रंस बोट के उपर 52 रंदों का टार्गेट सामने दिखाए देता हुआ बैदान में उमकर हरपाल यहां पर बहुत अच्छा शॉट खेलने का प्रयाज गेन वन पाउंस बाउंडरी के बाहर चार रंद के लिए करार अश्ट्रोग एक बाल बाकी है इस ओवर का एक बाल बाकी है आज देखो तकरीबन तीन चक के एक बाउंडरी यहां पर गुमकर हरपाल ने लगाई है और अपने टीम को जब बाउंडरी के आवज शक्ता है तो उसी हिसाब से उन्होंने तगडी बल्ले बाजी यहां पर कर दिखाई है बहुत ही बीटिफुल और अलसो सक्सेश्फुल बल्ले बाजी ओमकर हरपाल के नाम ओमकर हरपाल 27 तरन पर नौटाट खेल रहे हैं तीन चक्के एक चवका इस तरह से उनकी बैटिंग आज मैदान पर खुल कर खेलते हुए नजर आये है इस मैदान पर टाप कलास बल्ले बाज अच्चे अच्चे गेनबाजों के चक्के छुड़ाए अच्चे अच्चे गेनबाजों के उपर खासा प्रभाव डाले दबाव डाले आणकी चटकार मारला तर विश्वास हरी थड़े कोलगाओ यांस कड़ुन रुपे पाश्चे जबक्षिस प्राप्त होना रहे आणि ओमकार हरपाल हे बक्षिस जिंकनार का अशी प्रतिक्षा अश्नाराय अपले सर्वानना 33 हावा थाले धाव फलकावर्ति रजत्मोंडे चाहा चेंडू चांगला पडला उता दरजेदार चेंडूला त्यावडीच चांगला प्राकरे फला नाजीपन करून दाखोली एक धाव प्राप्त होते दव संक्या होते 34 धावा तीन शटकांचा समाप्ति आखेरिस 52 धावांचा पाठला करता वेलेस या मैदाना मदे ओमकार हरपाल शीरुविक या दोगानी बाजीकर फलनाजी करताना तब बल 34 हावांची पार्कनरशिप या बोर्डावर्ति लावलीली पाहला मेंटे आपलेला बल्ले बाज भी इसी तरह रफेंटब बल्ले बाजी कर रहा है और यही परिभाशा बता रहे है कि दोस्तों हमसे बजके रहना वरना बावंदरन तो हम ऐसे ही उडाले जाएंगे कोई शक की गुणजाईश नहीं अंतीम शटका साड़ी गोलंदाज नहीं उक्त केला है नवा गोलंदाज नवा शटक अंतीम शटक करन ढूले अता धावा पाईजे आहे त सहा चेंडू बाकी अस्ताना अट्रा धावा पाईजे तीन मोटे शाट पाईजे जावलेस मात्र फलंदाज चुक्तोई चक्तोई की काया आणी क्या आश मात्र सुटलाएं नशीब यालास मंतात मित्राननो नशीबाने दगा द्याईचा की नशीबाने साथ द्याईची ती फक्त वेल ठरोते और रजत मुंडे चा टाइम चांगला आहे आसा सुद्धा या शाट्ट्या द्वारे पाहला मिलते आप लेला क्या सुटली ओमकार हर्पाल ओमकार कारे तो फलनान्दाजी करतो ये दादेरेशर दामोल पाड़ा आणि शाईचिराड ब या दोन संगांचे क्याप्टन नी त्वरी टॉस्बाक्स मदे टॉस्काराला उपस्तित भाहिचा आहे आशी त्याना आग्रह पुर्वक नम्र विनंति आश्नार आहे ओमकार हर्पाल आज कमाल वोमकार हर्पाल ची कमाल काई थामबे ना आणि चंडु पाउठला आउट अब दपार्क शिक्स रन दीखे एचारीस धावा आणि आता चेंडु शिल्लक आहेत या सामन्या मदले चार चेंडु शिल्लक आहेत आणि दहा धावांची आजुन सामना जिंकायला गरज आहे मित्रानो सामना आजुन संपला नाई आए आणि दोनी संगा मंटायत आमी आजुन हरलेले नाई आत असा चित्र मैदान आता है दोनी टिमना सामना सोडाय चा नाई आए आणि जिंकन आणि जिंकन हा एकस सपन एकस हेतु हा सामन्या मदे त्यान सा अश्णार आहे पन जोडि तुटत जूडिने कमाल के लिए और त्याचा मदे सर्वात कमाल गोष्ट कोंटी तर ओमकार हरपाल ने पस्ती धावा नाबाद के लिए 10 धावांची गर जै और चेंडु मत्र शिल्लक आहे 4 चार चेंडु दाधावांची कैलकुलेशन आप लेला डोलाय समोर दिशते पणि या चित्रा मदे या पिक्चर मदे कोंट अशनार आहे बाजीगर आणि कोंट अशनार आहे या म्याच्चा सिकंदर ते सुध्धा बगाईचा आहे रजत मुंडे खरे आर्था नो बाजीगर फलंदा जाहे एकदम टेरिफिक एंड टेरर फ्रेंटास्टिक बैश्मन ओमकार हरपाल ओमकार हरपाल ने आज कमाल कमाल आणि कमाल के लिले आहे 41 not out क्या बात है डीजे प्रेंटास्टिक बैश्मन ओमकार हरपाल ने आज कमाल कमाल के लिले आहे नेतर दीफक असत्याने कजभी काम के लिले आहे प्रेंटास्टिक तीन चेंडू आणि चार धावान परेंद सामना खेचुन आणिलाए आणि या मैच मधे ओमकार हरपाल हा जो हुकमाजा पत्ता आहे तो आज करामजी ठरलाए डैशिंग फलन दाजी शिरुचे फक्त चार धावा शिरुने फक्त तेला स्टांड डिलाए आणि हा स्टांड डिलावान जे ते सुद्धा तेवड़स महत्वाचा आहे करणा समरुन फटके बाजी ये ते पन आपन एका टोकाला थामला पाई जे यहाला मंता टेनिस क्रिकेट मदला विश्वास आणि टेनिस क्रिकेट मदला तंतर शुद्ध खेलाचा प्रदर्शन ताट इस फेंटास्टिक तीन चेंडू चार धावा असा सामना खेचुन आणलेला आहे आणि त्या खेचुन आण्याच सार शवरे गाथा या सामनेची पूर्ण कहाणी आणि त्याता शिल्प करा है तो मैन ओमकार हरपाल नाम तो सुना होगा काई बैटिंग है काई क्लास बैटिंग है काई तंतर शुद्धत आहे आणि काई प्रद नाजीता दरचा आज अपलेला पुन्धा त्या चकड़न पाहला मिलतो है ख्या बात है याला कोणी थामवाईच याला कोणी थामवाईच याला कोणी थामवाईच मैं आज घ्योन गेला दोन छिद्लू राखुन कमाल झाला कोणी थामवाईच याला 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 कोणी था कि या बद्दल हजार उबेद्र बारतों शिक भुपेंद्र पेठा रहे जिराड या इंचा कड़ुना है सदाने महातरे कोलगाओ यांचा कड़ुन ओमकार हरपाल ना चांगली फलानदाजी कवरुन सामना जिंकून दिली बद्दल रुपें 25 ता पुरुस्कार आहे आणि केश्रेनात मातरे यांस कोड़न दोनची रुपे असा सारा पुरसकार आज आज साम्लाचा हीरो ठर लेला ओमकार हरपाल याला अपन देना रहोत क्या बात है नाव आणि कमाई दोनी कमाईला हा प्लाटफरम तुछा साथी सर्वोत्त मायमी तरानो क्या बात है हे रोग बक्षिस आपन ओमकार हरपाल चा कड़े द्याईचा है हे सारा बक्षिस रोग सुरुपा मतला आपन आलेला पाहात है आणि ते ओमकार हरपाल चारख्या तुफान फलन दाजला आपन देतवा होत नाबाद 48 थावा टारगेट 52 थावान चा होत दोन चेंडू राखो ना सामना तेने किशाट टाकला इन पोकेट आसा अपनेला पाहाला मिलते आणि काय फलन दाजी केली अट्राशी रुपाय चा रोग पारितोशीक त्याला वीवी ता माद्धिमा तुन प्रात्त जाला मैश माने हैं चाकड़ून एक हजार रुपे इनाम हे सुद्ध त्यना देने त्यना राहे बराद बक्षिरांची लाइलूट आणि नावाची कमाई